Hello, welcome to the Prince Civil Services. और जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था आप लोगों से कि हम लोग एक साइंस और टेक को लेके current affairs की एक सीरीज चलाने वाले हैं और इसमें पहले वीक से हम स्टार्ट कर रहे हैं अक्टूबर फर्स्ट से। तो जो हमारी पहली न्यूज थी साइंस और टेक से रिलेटेड ये थी, that is related to the Osiris Rex spacecraft, जो क्या है, बेनू एस्ट्रॉइड। एस्ट्रॉइड समझ जाए पता है आपको, एस्ट्रॉइड जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह। बेसिकली कहां से लेके आया है, इट्स ये क्या है, ये यूएसए का मिशन है जिसमें क्या हो रहा है कि एस्ट्रॉइड के जो पार्ट्स हैं उसमें से कम से कम कुछ क्वांटिटी को क्या है, एक जो स्पेसक्राफ्ट है जिसका नाम क्या है, ओसिरिस रेक्स, जो है origin spectral interpretation resource identification and security regolith exploration. This is the name of the spacecraft जो क्या कर रहा है, कैरी कर रहा है किसको, इसके पार्ट को, इसके सोइल को। ठीक है, क्या ये पूरे वर्ल्ड का किसका है प्रोजेक्ट है, this is the US first mission. ठीक है, अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए का क्या है, ये पहला मिशन है जिसमें क्या कर रहा है, ये एस्ट्रॉइड को लेके आ रहा है। तो अगर हम बेनू की बात करें, if we are talking about Bennu, तो what is the location of Bennu? Have you guys heard about Kuiper belt और एस्ट्रॉइड बेल्ट? आपने सुना ऐसा? देखो, this is known as the Kuiper belt. ठीक है, ये जो है this is the part after क्या है, नेपच्यून और प्लूटो के। ठीक है, here we found asteroids also, but some there is another belt that is known as asteroid belt. ठीक है, ये क्या है, asteroid belt. This is found between Mars and Jupiter, but this Bennu is neither part of Kuiper belt और asteroid belt. Then what is the part of this? तो ये किसका पार्ट है? This is the part of neither Kuiper belt और एस्ट्रॉइड बेल्ट। देखो ये क्या है, ये हमारी अर्थ है, यहाँ पे अर्थ का रोटेशन दिखाई दे रहा है आपको गाइस, देखो एक बार ध्यान दो यहाँ पे, देखो ये हमारी अर्थ क्या कर रही है, सन के अराउंड रिवॉल्व कर रही है। एंड ये क्या है, बेनू जो प्लेनेट है वो कहाँ है, अर्थ और मार्स के बीच में। और ये क्या कर रहा है, it is the near asteroid, near earth orbit, that is near earth asteroid. ठीक है, तो इसकी स्टडी के लिए क्या किया है, यूएसए ने एक मिशन भेजा था। ठीक है, that mission is known as Osiris Rex spacecraft. And क्या है पूरे वर्ल्ड का फर्स्ट ऐसा है? Is this the world's first such kind of mission? No, this is not the, but this is the USA's first. But इसके, इससे पहले क्या हुआ है, जापान ने ऑलरेडी क्या किया है, ऐसे मिशन किए हैं जिनमें क्या किया था, there is a mission name is Hayabusa in the year of 2003 to 2010। और ये एस्ट्रॉइड कहां, कौन सा एस्ट्रॉइड था, this is the asteroid of Itokawa और Hayabusa 2। This is the second mission by Japan and the space agency is known as JAXA.
तो जो एस्ट्रॉइड से हम क्या ले रहे हैं, सोइल लेके आ रहे हैं, पोर्शन लेके आ रहे हैं, मिट्टी लेके आ रहे हैं, वो जापान ऑलरेडी कर चुका है in the year 2003 to 2010 in the Hayabusa mission and also in the Hayabusa 2 mission in the year 2020। और हम बात करें इसके बारे में, ओसिरिस के बारे में, तो ये क्या है, ये एटलीस्ट 60 ग्राम ऑफ एस्ट्रॉइड का क्या लेके आएगा, सैंपल लेके आएगा, ठीक है। और क्या ये जो ओसिरिस मिशन है, क्या ये सिर्फ बेनू से रिलेटेड है? नहीं, ये बेनू से रिलेटेड नहीं है। अभी क्या है, ये सैंपल अर्थ पे पहुँचा दिया जाएगा, बट जो ये मिशन है ये आगे कैरी आउट करता रहेगा। दिस स्पेसक्राफ्ट जो है वो फ्यूचर में किसी दूसरे प्लेन, दूसरे भी एस्ट्रॉइड से क्या लेके आएगा, सैंपल लेके आएगा, ठीक है। तो ये गाइस पहली न्यूज थी हमसे हमारे रिलेटेड, जो क्या थी, एस्ट्रॉइड बेनू से रिलेटेड थी, और हम इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है। हम अपनी सेकंड न्यूज पे आते हैं, ठीक है। सेकंड न्यूज जो हमारी है वो रिलेटेड है मैक्रोफेगस से, ठीक है। सो मैक्रोफेगस क्या होता है? Macrophagus literally coming from a Greek word. Greek में क्या होता है? ग्रीक में मैक्रो का वर्ड होता है that is big, and phage का जो मतलब होगा, फैगियस जो होता है उसका मतलब होता है ईट। तो जो माइक्रोफेगस होते हैं they are the part of white blood cell, ठीक है, and they are acting against the, uh, foreign particle. जो हमारी बॉडी में फॉरेन पार्टिकल्स, बैक्टीरिया या वायरसेस आते हैं, उनके अगेंस्ट में क्या है, this is the first layer of protection. तो अभी ये न्यूज में क्यों है? न्यूज में मैक्रोफेगस इसलिए है कि मैक्रोफेगस की जो सेंस, सेनेसेंट मैक्रोफेगस है, जो सेनेसेंट क्या होते हैं, देखो हिंदी में हम इसको लिखेंगे तो हम ऐसे लिखेंगे, देखो गाइस सेनेसेंट, ठीक है, हिंदी वालों के लिए सेनेसेंट क्या होती है, सेनोसेंट जो माइक्रो वो है सेल्स है, वो इस तरह की सेल्स होती है जो क्या है ओल्ड एज में आपकी बॉडी में इंक्रीज होना स्टार्ट कर देती है। यानी जब आप में बुढ़ापा आता है इंसानों में तो क्या होता है, जो सेंसेंट जो सेल्स हैं उनकी मात्रा बॉडी में इंक्रीज होने लग जाती है। तो अभी क्या हुआ, प्रॉब्लम क्या हुई, प्रॉब्लम न्यूज में इसलिए है कि जो डिस्कवरी की है डॉक्टर्स ने, उन्होंने ये पता लगाया जो सेंसेंट माइक्रोफेज है जो क्या है अपनी जवानी के टाइम में दे आर द फर्स्ट, क्या है फर्स्ट जो किसके सामने layer of the protection against the micro organisms and the bacteria, उनके अगेंस्ट में जो काम कर रही हैं। बट जब ये क्या हो जाती है ओल्ड एज में आ जाती है, जब क्या होता है सेंसेंट में आ जाती है, सेनेसेंट मोर्फेजेस में आ जाती है, तब ये क्या करती है, तब ये बेसिकली क्या होती है लंग्स में रिमेन वहाँ पे रह जाती है। जैसे हम क्या करते हैं, जैसे हमारी बॉडी में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया, देन सडनली उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने क्या करते हैं, they attacked on the micro organism, चाहे वो वायरस है या बैक्टीरिया है, जो भी हमारी बॉडी में आया उसको अटैक करके इन्होंने मार दिया, इनगल्फ कर लिया, ये खा गए, माइक्रोफेज उनको खा गए फॉरेन पार्टिकल्स को। बट यहाँ पे क्या हो रहा है एक्चुअली में, जब ये सेंसेंट पोजीशन में आ जाते हैं, सेंसेंट कंडीशन में आ जाते हैं, then what will happen, they may cause for the cancer.
ठीक है, एक वैसी सेल जो क्या कर रही है, नॉर्मल कंडीशंस में आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रही है फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट, बट जब सेंसेट कंडीशंस में आ रही है और वो क्या हो रही है, लंग्स में एज ए डेड होके पड़ी रह जा रही है और वो डेड खत्म नहीं हो रही है और वो क्या कर रही है, कैंसर का रीजन क्रिएट कर रही है। सोचो कितनी बड़ी अचंभे की बात है कि एक जो, जो क्या है आपको इम्यूनिटी प्रोवाइड करने वाली सेल है वही आपका क्या हो रही है, कैंसर का कारण बन रही है। तो ये माइक्रोफेज का जो टॉपिक था इसलिए न्यूज में था। So now move, move to the next topic. ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और थोड़ा सा एडवांस थोड़ा सा टॉपिक है। ये किसकी बात कर रहा है? It is talking about gravity batteries. ठीक है, ये क्या कह रहा है, gravity batteries are the type of the electricity storage battery. वो क्या करती है, इलेक्ट्रिसिटी स्टोरिंग डिवाइसेस हैं जो क्या कर रही हैं, ग्रेविटेशनल एनर्जी को स्टोर कर रही हैं। और किसकी फॉर्म में स्टोर कर रही हैं, they are forming in the form of potential energy. देखो बच्चों, दोस्त, दोस्तों देखो, एनर्जी किस टाइप की होती है? एनर्जी दो तरह की होती है, एक तो होती है काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, और दूसरी होती है पोटेंशियल एनर्जी। जब हम क्या करें, मोशन की बात करें, ठीक है, तो कैसे एनर्जी की बात करें हम, काइनेटिक एनर्जी की। बट जब हम हाइट के अकॉर्डिंग बात करें तो हम कैसी एनर्जी की बात करें, पोटेंशियल एनर्जी की। अब ये कॉन्सेप्ट क्या है कि ग्रेविटी बैटरी बन गई, कहां होगा, क्या ये कोई फिजिकल बैटरी होगी या फिर क्या होगा, कैसे होगा? देखो ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले जो लेके आया था वो लेके आए थे एनर्जी वोल्ट्स के रूप में, ठीक है। जैसे हम नॉर्मल बैटरी की बात करते हैं, हाइड्रोजन फ्यूल सेल की बात करते हैं, लिथियम बैटरीज के बारे में बात करते हैं, उनके जैसे ये नहीं होगा, ये थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। अभी क्या है, जब इनकी एनर्जी हम स्टोर करेंगे तो एनर्जी वोल्ट्स के फॉर्म में स्टोर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक स्विट्जरलैंड की कंपनी थी, 2017 में उसने पहले एक कॉन्सेप्ट लेके, देखो उन्होंने एक बिल्डिंग बनाई, ठीक है, और उस बिल्डिंग के सामने एक एलिवेटर बना दी, एलिवेटर के शेप में बहुत सारे चीजें बना दी एलिवेटर्स, और उन एलिवेटर्स को क्या नाम दिया, एनर्जी वोल्ट्स का। जब भी उस कंपनी में किसकी एनर्जी की या इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड कम हो रही थी तो उन्होंने क्या किया, उन लिफ्ट को, उन लिफ्ट में क्या रखा, कंक्रीट के ब्लॉक्स रखे, यानी सीमेंट के ब्लॉक, कितने, 35 टन के राउंड के, ठीक है। जब इन्होंने 35 टन के इस कंक्रीट के जो पॉइंट ब्लॉक्स थे या कंक्रीट बड़े पत्थर थे, उनको क्या किया, लिफ्ट में रखा और एनर्जी से क्या कर दिया, ऊपर उठा दिया। यानी अगर सोच के चलो कि किसी भी कंपनी में, किसी भी फैक्ट्री में रात के टाइम अगर वर्कर काम नहीं कर रहे हैं तो एनर्जी का जो कंजम्पशन है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, रात के टाइम में उसको उठा के ऊपर ले गए, ठीक है, उठा के ऊपर ले गए और एक क्या कर दिया, एक हाइट पे ले गया। और जब एक हाइट पहुंच गया तो जो एनर्जी है वो किसके रूप में स्टोर होगी, उन ब्लॉक्स में, पोटेंशियल एनर्जी के रूप में, उन ब्लॉक्स में जो कंक्रीट के ब्लॉक्स थे उनमें एनर्जी स्टोर हो गई, ठीक है। अब मॉर्निंग में क्या हुआ, मॉर्निंग में फिर से ऑफिस ओपन हुआ, और जैसे ऑफिस ओपन हुआ तो क्या हुआ, उसके बाद में उन्होंने क्या किया, जैसे एनर्जी का क्या हुआ या इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड जैसे ही बढ़ी, बूस्टअप हुई, क्योंकि रात में क्या था, आपकी एनर्जी की डिमांड या इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड नहीं थी, तो जैसे डिमांड किसकी, इलेक्ट्रिसिटी की इंक्रीज हुई, तो उन्होंने क्या किया, उन ब्लॉक्स को वन बाय वन नीचे लाना स्टार्ट किया, और जो पोटेंशियल एनर्जी जो स्टोर थी उसको जनरेटर्स की हेल्प से यूज करके किसमें कन्वर्ट कर दिया, पोटेंशियल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर दिया। ये तो था स्विस कंपनी का कॉन्सेप्ट जिसमें क्या है, एनर्जी वोल्ट का।
और ग्रेविटी बैटरी का एक दूसरा कॉन्सेप्ट भी है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बेसिकली बोलते हैं पंप स्टोरेज हाइड्रोइलेक्ट्रिसिटी सिस्टम। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, वाटर को जो होता है एक हाइट पे ले जाते हैं। जैसे हमारे घरों के आसपास आप लोगों ने देखा है कि जब हम पानी आ, सिटी के अंदर जब हम पानी पहुंचाते हैं तो पानी की टंकी एक बहुत हाइट पे होती है, ठीक है। तो क्या होता है, जब पानी जैसे ही नीचे जितनी हाइट पे आएगा तो उतनी हाइट पे बाउंस ही फील करेगा कि मतलब एक कॉन्सेप्ट होता है कि अगर आप जितनी हाइट से पानी को डालोगे तो उतनी हाइट से पानी वापस जाएगा। तो शहरों में पानी की कम टंकियों को हम वहां स्टोर क्यों रखते हैं, वहां क्यों रखते हैं? वहां हम इसलिए रखते हैं ताकि क्या हो जाए कि जो पानी है वो हर एक घर तक, हर एक हाइट तक आसानी से पहुंच जाए, ठीक है। तो वही कॉन्सेप्ट का इन्होंने क्या यूज किया, इन्होंने क्या किया, पानी को एक हाइट पे ले गए, ठीक है। और क्या किया, जैसे ही वो पानी स्टोर हो गया उस हाइट पे जाके, और उस हाइट के बाद में उन्होंने क्या किया, उन पानी को रिलीज कर दिया। और फिर क्या किया, टर्बाइंस यूज किया, और टर्बाइंस यूज करके क्या किया, उस वाटर में जो एनर्जी स्टोर थी उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, इलेक्ट्रिसिटी में कॉन्सेप्ट कर लिया, कन्वर्ट कर लिया। तो अगर मैं बैटरी की बात करूं, ग्रेविटी, ग्रेविटी बैटरी की, तो बेसिकली कुछ नहीं, ये कुछ सिस्टम्स है जिनमें लोग क्या कर रहे हैं, जिनमें बेसिकली क्या कर रहे हैं, आप ग्रेविटेशनल एनर्जी को कहां स्टोर कर रहे हो, कहां स्टोर कर रहे हो, ग्रेविटेशनल एनर्जी को स्टोर कर रहे हो in the form of pump storage, electric pump और कंक्रीट ब्लॉक्स में, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। तो ये क्या है, ये एक नया कॉन्सेप्ट है। अभी ऐसा कॉन्सेप्ट क्यों है? देखो बैटरीज तो और भी तरह की होती है, जैसे हम दूसरी बैटरीज की बात करें, जैसे हम बेसिकली बैटरी की बात करें तो हमारे पास अभी फेमसली कौन सी बैटरी है, लिथियम आयन बैटरीज। तो बेनिफिट क्या, what is the benefit of gravity batteries over lithium ion batteries, की लिथियम आयन बैटरीज में और उनमें क्या फर्क है? देखो सबसे बेसिक चीज तो ये है कि जो ग्रेविटी है वो क्लीन एनर्जी है, पूरी क्लीन है, फ्री है और कोई कॉस्ट नहीं लग रहा, ठीक है, और future of the time available है। बट जब लिथियम की बात करेंगे तो अगर लिथियम को आप ये कहो कि लिथियम चलो रिन्यूएबल सोर्स है, बट जब आप लिथियम बैटरी में स्टोर करोगे किसको, इलेक्ट्रिसिटी को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, लिथियम की माइनिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। और उस माइनिंग में आप क्या क्या, कई बार हम क्या करते हैं, इन्वायरमेंट को डिप्लीशन कर देते हैं, इन्वायरमेंट को भी हार्म पहुंचा रहे हैं, ठीक है। पहला फायदा ये है किसका, ग्रेविटी बैटरी का, किसके ऊपर, लिथियम आयन बैटरीज के। और सेकंड क्या बात कर रहा है कि हम क्या देखते हैं, जैसे भी देखो आप लोगों ने अपने घरों में इन्वर्टर्स में देखा होगा कि जब बैटरी होती है दो तीन साल बाद क्या हो जाती है, उसकी कैपेसिटी कम हो जाती है, यानी उसकी कैपेसिटी लॉस हो जाता है। बट क्या ग्रेविटी बैटरीज में ऐसा कुछ हो पाएगा? नहीं। ग्रेविटी बैटरीज की जब हम बात करेंगे तो ग्रेविटी बैटरी में सबसे बड़ा बेनिफिट यही होगा कि उनमें कोई भी कैपेसिटी लॉस नहीं होगा, जो हम कहां देख रहे हैं, लिथियम आयन बैटरीज में, ठीक है। अभी ये तो हो गई पूरे वर्ल्ड की बात की स्विट्जरलैंड ने ये करा वो किया, ठीक है। अभी हम किसकी बात करें, अगर हम इंडिया की बात करें, क्या इंडिया में ये फिजिबल है, क्या इंडिया में ऐसा कुछ डिस्कवरी हो रही है? हाँ, बेंगलुरु में चल रहा है अभी एक प्रोजेक्ट, जिस प्रोजेक्ट को कौन हेल्ड कर रहा है, NTPC plus Tata power and another एक प्राइवेट एजेंसी है, प्राइवेट कंपनी जिसका नाम है रिन्यू पावर। ये सब मिलकर क्या बना रहे हैं, एनर्जी वोल्ट क्रिएट कर रहे हैं इंडिया में, कहां पे, बेंगलुरु में। बट अभी ये हुआ नहीं है, this in the process for in the building phase, अभी स्टार्टिंग बनने की फेज में, ठीक है। तो ये यहां तक क्लियर हो गया कि ग्रेविटी बैटरीज कैसे काम करती हैं और वो क्या कंसेप्ट है। ये हमारे बेसिकली क्या है, हम एनर्जी को या इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर कर रहे हैं। जब हमारा क्या है, जब हमारा जो नीड है या डिमांड है किसकी इलेक्ट्रिसिटी की वो कम है, तो हम क्या कर रहे हैं, उस एनर्जी को किसके फॉर्म में स्टोर कर रहे हैं, ग्रेविटी बैटरी के रूप में स्टोर कर रहे हैं। और जब क्या हो रहा है, जब हमारी डिमांड बूस्ट अप हो रही है, इंक्रीज हो रही है हमारी डिमांड किसकी, इलेक्ट्रिसिटी की, तो हम क्या कर रहे हैं, उन्हीं ब्लॉक्स को यूज करके इलेक्ट्रिसिटी को दोबारा जनरेट कर रहे हैं with the help of turbine in the जो क्या था वाटर जो स्टोर किया था उसमें, और अगर जो कंक्रीट के थे उनमें क्या करें हम जनरेटर का यूज कर रहे हैं, जिसमें क्या कर रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। ठीक है, तो गाइज आगे बढ़े। ओ, ये बहुत ही अच्छी न्यूज है, और यहाँ तक बात अगर हम करें तो ये इंडिया की कुछ चीजों की बात बता रहे हैं। ठीक है, तो इंडिया का एक और स्टेप है, स्टेप लिया है जिसमें क्या हुआ है, ये सुना है S I I, this is the Serum Institute of India, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, पुणे में लोकेटेड है। और ये वही है जिसने हमें क्या दिया था, कोविशील्ड, जो किसकी वैक्सीन थी, कोरोना के लिए। ठीक है, तो अभी इन्होंने क्या किया है, इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ मिलके, ऑक्सफोर्ड के साथ मिलके, किसने, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने किसका डिस्कवरी की है, इन्होंने प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया है मलेरिया की दवाई का। ठीक है, और जो ये है R two one matrix M malaria की वैक्सीन, ये क्या है, ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव है किसमें, चिल्ड्रंस में। और इसकी जो एफिशिएंसी जो देखी गई चिल्ड्रंस में वो कितनी देखी, अराउंड 75% की एफिशिएंसी हमें दे, हमने देखी है कहां पे, चिल्ड्रंस में, जब हम इसको यूज करते हैं वैक्सीन को। तो अगर हम बात करें किसकी, मलेरिया की बात करें, तो बेसिकली मलेरिया क्या है, मलेरिया कैसे फैलता है, मलेरिया एक प्लाज्मोडियम की वजह से फैलता है। ठीक है, जो कहा अगर फीमेल कौन सी, एनाफिलीज फीमेल अगर हमें बाइट कर लेती है, बिकॉज जो एनाफिलीज वो है फीमेल मॉस्किटो, वो क्या है, वो किसका यूज करती है, वो एज ए वेक्टर की तरह यूज कर होती है, और क्या करती है, कैरी करती है किसको, प्लाज्मोडियम पैरासाइट को। अभी जब आर, और इनमें सबसे जो बेसिकली मेन है वो क्या है, फाल्सीपेरम एंड प्लाज्मोडियम विवैक्स। तो ras का जो एग्जाम हुआ था कब, 1 तारीख को, ठीक है, जो हमने सोल्व भी किया था ऑनलाइन में, तो वहां पे भी एक क्वेश्चन आया हुआ था किस बारे में, मलेरिया के बारे में, कि क्या है, उन्होंने ऑप्शन दिए थे फ्लैसीपरम का और विवैक्स का, साथ में उन्होंने मलेरिया का दिया था, प्लाज्मोडियम मलेरिया एंड ओवरीज का। तो उन्होंने पूछा था कि कौन सा ज्यादा फैटल है, कौन सा ज्यादा खतरनाक है, तो सबसे खतरनाक कौन सा है, फाल्सीपरम। तो जो प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम है ये बहुत ही ज्यादा फैटल है और क्या है, डेथ का रीजन बनता है। And second is more fatal is vivax. ठीक है, बट अगर हम इंडिया की बात करें, what is the scenario in India regarding malaria, so अगर पूरे वर्ल्ड की बात करें, किसकी, केस बर्डन की, केस बर्डन यानी मलेरिया के जो केसेस हैं उनके बर्डन की बात करें, तो पूरे इंडिया में 1.7% जो केसेस हैं वो मलेरिया के इंडिया से होते हैं। और डेथ की अगर हम बात करें तो 1.2% जो डेथ होती है पूरे वर्ल्ड में, उसमें से वन, आ, पूरे वर्ल्ड में जितनी डेथ होती है उसका 1.2% सिर्फ कहाँ होता है, इंडिया में। ठीक है, और बेसिकली हम स्टेट्स की बात करें तो जिनमें उड़ीसा है, ठीक है, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड, Meghalaya and MP, that is Madhya Pradesh. तो ये स्टेट है, ये क्या करे, ये मोस्टली सबसे ज्यादा केसेस जो आ रहे हैं किनके, मलेरिया के इन्हीं स्टेट्स में आ रहे हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज वहां पे क्या है, ट्राइबल रीजन ज्यादा है, अवेयरनेस भी नहीं है, और जो हेल्थ केयर फैसिलिटी की रीच है वो ज्यादा नहीं है वहां पे, ठीक है, ट्राइबल एरियाज में। जस्ट बिकॉज जो मैक्सिमम केसेस है वो इन्हीं स्टेजेस से आ, स्टेट से आ रहे हैं, जिनमें उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, मेघालय एंड मध्य प्रदेश मेनली है, ठीक है। और अगर हम बात करें कि इंडिया ने क्या-क्या अप्रोचेज लिए हैं, क्या-क्या चीजें की हैं, तो पहली अप्रोच में हम बात करेंगे तो इसको कौन हैंडल कर रहा है, ministry of, ministry of health and family welfare. तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक स्कीम लेके आया था, national strategic plan for malaria elimination के लिए, जिसमें क्या था, 15 ईयर का ये प्लान था 2016 टू 2013, और हमने अपने टारगेट भी सेट किए थे कि हम क्या करेंगे, मलेरिया फ्री इंडिया बनाएंगे 2027 तक, और क्या करेंगे, मलेरिया का एलिमिनेशन कर देंगे कब तक, 2030 तक। तो सो ये कुछ पॉइंट्स है जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो अगर हम आगे बात करें कि जो ये है R two one matrix M malaria, क्या ये फर्स्ट वैक्सीन है जिसको किसने रिकमेंड किया है, डब्ल्यू एच ओ ने यूज करने के लिए? नहीं, this is the second vaccine recommended by W H O. World Health Organization ने क्या किया, इसको सेकंड वैक्सीन है जिसको रिकमेंड किया है। और फर्स्ट वैक्सीन कौन सी है, फर्स्ट वैक्सीन है R T S S A S zero one vaccine. So ये इसको कब किया था, 2021 में रिकमेंड किया था, और अभी क्या इसको रिकमेंड किया है 2023 में, that is R one matrix M. और जो कौन बना रहा है, Oxford and Serum Institute of India मिलकर बना रहे हैं। तो यहाँ पे आप अगर नोट्स में देखोगे तो कुछ दूसरी मेडिसिन हैं, क्लोरोक्विन, हाइड्रोक्विन, ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। या स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। अगर ऐसा लग रहा है कि आपको फास्ट है तो आप क्या करो, आप थोड़ा सा वीडियो को स्लो करके देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है ज्यादा स्लो जा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को फास्ट कर सकते हैं। वो आपका यूट्यूब के ऊपर जब वीडियो अपलोड होगी तो ये ऑप्शन आपको मौजूद रहता है, ठीक है। तो अगर हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था वो क्या है, वो है ग्रीन अमोनिया के रिगार्डिंग। ग्रीन अमोनिया, अब ये क्या है, अब ये क्या है, ग्रीन हाइड्रोजन सुन रहा था, अब ग्रीन अमोनिया भी आ गया। What is this, this is nothing. हम क्या कर रहे हैं, हम प्रोडक्शन कर रहे हैं किसका, अमोनिया का, यूजिंग बाय रिन्यूएबल सोर्सेज और ग्रीन और रिसाइकलेबल क्या कर रहे हैं, रिन्यूएबल सोर्सेज का यूज कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं, और क्लीन एनर्जी का यूज करके हम क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं किसका, अमोनिया का। अगर हम ये दोनों मेथड यूज कर रहे हैं then the ammonia is known as green ammonia, ठीक है। देखो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, मैं स्पेशली बता रहा हूं, कुछ दोस्त ऐसे हैं जो है नॉन साइंस बैकग्राउंड से, तो देखो इन शब्दों को देख के डरा मत किया करो, ठीक है। साइंस की हमेशा से ऐसी फितरत रही है कि क्या करो, बहुत बड़े बड़े भारी भरकम शब्द दो और क्या करो, बच्चों को डरा के मार दो।
ठीक है, तो डरना नहीं है, थोड़ा ध्यान देना, आपको सही समझ में आएगा। ठीक है, अगर ऐसा सोचोगे तो फिर समझ में नहीं आएगा, तो थोड़ा ध्यान दो। और साइंस और टेक के इन शब्दों से डरना नहीं है, ये बहुत ईजी होते हैं, बट वो जानबूझ के क्या करते हैं, उनकी ज्यादा रख देते हैं। ठीक है, उनको ये सब भारी भरकम शब्दों को क्या लगता है कि पता नहीं क्या हो रहा है, तो ऐसा नहीं करना है। तो क्या है ग्रीन अमोनिया? कुछ नहीं, हम अमोनिया का क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं। किसकी हेल्प से? रिन्यूएबल एनर्जी और क्लीन एनर्जी की हेल्प से। ठीक है, तो इन्होंने एक वो दी है ये प्रोसेस जिसमें क्या बोला गया, हैबर बोस प्रोसेस को। ठीक है, अब ये, ये दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक प्रोसेस बनाई, कुछ नहीं था। इन्होंने क्या किया, वाटर लिया, वाटर लिया, वाटर लेने के बाद में इलेक्ट्रोलाइसिस की हेल्प से क्या कर दिया, अलग कर दिया। किसको? वाटर से। अगर क्या करूँगा, एच टू ओ लिया और क्या अलग कर दिया, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को। ठीक है, जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग किया तो क्या कर लिया, हाइड्रोजन यहाँ से ले लिया और इन्वायरमेंट से क्या ले लिया, नाइट्रोजन ले लिया। इन दोनों को लेके क्या कर दिया, इन दोनों को लेके इन्होंने क्या किया, एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट में रख दिया जिसमें क्या है, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर। और जब इन दोनों चीजों को रखा तो क्या बन गया, अमोनिया बन गया। ठीक है, ये प्रोसेस हम पहले भी यूज कर रहे थे, इसी प्रोसेस से हम क्या कर रहे थे, अमोनिया का प्रोडक्शन कर रहे थे। बट हम क्या कर रहे हैं, बट अभी हमने क्या किया, अभी हमने जो इनपुट लगाया, जो क्या किया, वाटर से हाइड्रोजन जो अलग किया, ठीक है, और जो इस प्रोसेस के लिए हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की जो कंडीशंस हमने पुट की, वहाँ पे हमने क्या किया, वहाँ पे हमने रिन्यूएबल एंड क्लीन एनर्जी का यूज किया। तो क्या हो गया, जो अमोनिया फॉर्म हुआ, that ammonia is known as green ammonia. ठीक है, अब हम इसका यूज कैसे कर सकते हैं, देखो इसका सबसे अच्छा प्रयोग है, जैसे हम क्या कर सकते हैं, फर्टिलाइजर्स मेकिंग में कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी एंड पावर जनरेशन में कर सकते हैं। और एक और कंडीशन गाइस, आपने वो सुना है ऑयल स्पिल। कई बार क्या होता है, बाय एक्सीडेंट, बाय सब मिस हैपनिंग क्या हो जाता है, समुद्र में क्या हो जाता है, इंजन वगैरह से लीक, जो समुद्री शिप्स वगैरह होते हैं उनसे क्या होता है, ऑयल लीक हो जाता है, और उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, ऑयल स्पिल। तो हमें क्या करना है, ऑयल स्पिल्स में हम क्या करें, हम वहाँ पे, अ, केरोसिन या लिक्विड फॉर्म जो है ऑयल का, उसको यूज करने के बजाय हम क्या करें, ग्रीन अमोनिया यूज करने लगे। कहाँ पे, कहाँ पे, समुद्री जो जहाज है उनमें। और उसके वजह से क्या हो जाएगा, अगर जो कंडीशन है किसकी, ऑयल स्पिल्स की, वो एलिमिनेट हो जाएंगे। एक तो ये पोजीशन, ठीक है। बेसिकली पर ये समस्या तो है, अगर एक्सेस अमाउंट ऑफ अमोनिया क्या होगा, वाटर में वो हो जाएगा, डिसोल्व हो जाएगा, तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, उससे टॉक्सिसिटी हो सकती है। बट नॉर्मली कंडीशंस में देखेंगे तो क्या होगा, अमोनिया अगर एक्सीडेंट होता भी है तो क्या होगा, अमोनिया इन्वायरमेंट में रिलीज होगा। ठीक है, तो क्या है, ऑयल स्पिल से हम बच सकते हैं। सो ये कुछ नया कॉन्सेप्ट आया था, तो जिसमें हम क्या करें, मरीन फ्यूल के रूप में भी इसको यूज कर रहे हैं। ठीक है, और ऑल्सो क्या कर सकते हैं, फार्मास्यूटिकल्स कंपनी में हम क्या कर सकते हैं, एज ए प्योरीफायर के रूप में किसको यूज कर सकते हैं, दिस ग्रीन अमोनिया को। ठीक है, तो हर एक किसकी तरफ बढ़ रहे हैं हम, ग्रीन, क्लीन और रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ बढ़ रहे हैं। तो now move to the next topic. ये बहुत शानदार है बेटा। अभी क्या हुआ था, अगर हम इसकी बात करें, देखो गाइस सुनो, ये बहुत अच्छा है ऑटो सेकंड का कॉन्सेप्ट, ठीक है, और 2023 का जो नोबेल प्राइज है किसमें, फिजिक्स का, वो किसको मिला है, ऑटो सेकंड को मिला। तो ये क्या है, ये अब तक की सबसे क्या है, अब तक की शॉर्टेस्ट यूनिट है, जिसमें जिसकी वैल्यू क्या है, ten raise to power minus eighteen second. ये गाइस माइनस एटीन है, ठीक है, ten raise to power minus eighteen second, ठीक है। ये यहाँ ध्यान दो बेटा, ये टेन, यहाँ ध्यान दो गाइस, ये ten raise to power minus eighteen second है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, अगर हम क्या करें, देखो डिस्कवरी हो गई, यूज क्या है, ठीक है। बेसिक चीज तो ये है कि हाँ कुछ डिस्कवर कर दिया, वेरी गुड, बहुत अच्छा, पर इसका यूज क्या है। देखो आपने हमिंग बर्ड देखा, humming bird, humming bird, humming bird एक होता है, वो अपने पंखों को बहुत जल्दी जल्दी फड़फड़ाता है। ऐसा कहा जाता है कि वो अपने पंखों को एक सेकंड में, एक सेकंड में कम से कम साठ से हंड्रेड टाइम्स घुमा सकता है। और जब वो क्या करता है, अपने पार्टनर को अट्रैक्ट करता है, तो क्या करता है, वो अपने विंग्स को कम से कम टू थाउजेंड टाइम्स क्या करता है, एक सेकंड में फड़फड़ा सकता है, ठीक है। तो अगर हम क्या करें, अगर हम उसकी प्रोसेस को देखना चाहें, अगर हम किसकी प्रोसेस को, जो फ्लैपिंग ऑफ विंग्स किसका, उसका अगर देखना चाहे तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये होगी, जो ह्यूमन की आई है, क्या है, ह्यूमन की जो आई है वो कितना, वो थर्टी टू सिक्सटी फ्रेम्स ही देख सकती है एक सेकंड में, ठीक है। अगर ह्यूमन की आई कितने फ्रेम्स देख सकती है, थर्टी टू सिक्सटी फ्रेम्स, और वो क्या कर रहा है, वो दो सौ से ज्यादा बार पंख फड़फड़ा रहा है, तो हमें क्या लग रहा है, हमें सिर्फ बेसिकली ये लगेगा कि क्या हो रहा है, ब्लर हो रहा है, ठीक है, हम इजीली देख नहीं पाएँगे, ठीक है। पहला पॉइंट तो ये। दूसरा पॉइंट और ध्यान दो बेटा, ये पता है इलेक्ट्रॉन्स, पता है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव और इसमें यहाँ पे रिवॉल्व कर रहे, घूम रहे। अभी तक क्या था, अभी तक हम क्या देख रहे थे, ये सिर्फ हमें रिवॉल्व करते हुए दिखाई दे रहे थे। बट अगर हम ऑटो सेकंड का यूज करके क्या बनाए, कुछ एक ऐसा कैमरा यूज कर ले, या कैमरा बना दे, या क्या बना दे, एटो सेकंड पल्स बना दे, ठीक है, तो उसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, उसकी हेल्प से क्या कर सकते हैं, एक तो इनका मूवमेंट देख सकते हैं ये कैसे है। अगर हम एटम का ये देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट, तो हम क्या कर सकते हैं, मैटर के बारे में हमें और ज्यादा इंफॉर्मेशन पता लगेगी। और क्या है, हम बेसिकली बहुत वंडरफुल टाइप के क्या कर सकते हैं, कैमरा यूज कर सकते हैं, ठीक है। और क्या है, जितने भी जो पार्टिकल्स हैं, स्मॉल पार्टिकल्स, उनके और अच्छे से फीचर्स हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो हमारे काम की चीज है वो क्या है, वो ten raise to power minus eighteen second है। और क्या है, ये सबसे शॉर्टेस्ट यूनिट है जिसकी अब तक डिस्कवरी हुई है। और सेकंड पॉइंट, अगर हम क्या देखना चाह रहे हैं, मूवमेंट देखना चाह रहे हैं बहुत ही मिनी सेकंड में, यानी बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए, जो कितना है ten raise to power minus eighteen second के अराउंड है, तो हम ऐसे मूवमेंट देखने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसका यूज करके, इस इंस्ट्रूमेंट का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, वो मोमेंट्स और वो एक्टिविटीज हम देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट्स हो गई, और हमारे बीच में मैटर है, मैटर की जब हम बात करें तो मैटर के इंटरनल में क्या चल रहा है, इंटरनल में क्या क्या प्रोसेस है, क्या क्या प्रोसेस है, कैसे क्या हो रहा है, जो अब तक हम नहीं देख पा रहे थे, वो हम क्या करेंगे आगे फ्यूचर में चल के हम ऑटो सेकंड पल्स की हेल्प से उसको देख पाए, ठीक है। तो यू हमारे रिगार्डिंग अगर आप नॉर्मल एग्जाम की बात करो तो हमारे लिए इतना बेटर है, क्योंकि हमें स्पेशलाइजेशन नहीं करना, हमें पता होना चाहिए कि इसका क्या क्या यूज है, तो इतना हमारे लिए काफी है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। आगे एक और न्यूज आई थी That news is related to the exclusomes. ठीक है, एक्सक्लूसोम्स क्या होते हैं? अभी क्या है, जो हमारा क्या है, सेल है, सेल, सेल पता है, basic and structural unit of human body या लाइफ लिविंग एंटिटी। ठीक है, इसमें क्या है, ऑर्गेनेलीज होते हैं। अब ये ऑर्गेनेलीज क्या होते हैं, ये स्मॉल सेल यूनिट, सेल की यूनिट होते हैं, पर ये एक्ट, एक्ट कैसे करते हैं, they are act like a special organ. और क्या करते हैं, इनका खुद का फंक्शन होता है। जैसे क्या है, for example mitochondria, cell wall, ribosomes. Mitochondria क्या है, mitochondria is the power house of the cell. तो क्या है, these are all the examples of organelles. तो हमें क्या किया, हमने एक नई काइंड की ऑर्गेनेली को फाउंड किया है, और वो कहां पे मिलती है, वो सिर्फ मैमेलियन सेल्स में मिलती है, जो क्या है, स्तनधारी है, जो अपने क्या करते हैं, मदर क्या करती है, अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग कराती है। ऐसे जो क्या है, एनिमल्स हैं, जितने भी, आ, हमारे जीव जंतु हैं, ठीक है, जितने भी क्या है जंतु हैं, उनमें क्या है, उनमें डिस्कवरी है किसकी, एक्सक्लूसोम की। This is the new cell organelle found only in the mammalian. ठीक है, अभी सुनो, सेकंड क्या कर रहा है, इसकी शेप की अगर हम बात करें तो प्लाज्मोडियम में होती है, और क्या है, सेल प्लाज्मा के अंदर इसकी लोकेशन है। हमारे लिए सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन बहुत काफी है कि कहां मिली है, कैसे होती है, डीएनए रिंग्स में होती है, और कहां है, सेल प्लाज्मा के अंदर। ठीक है, अगर आपने इतना कर लिया then this is more than. ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं। ये बहुत अच्छ-, ये बहुत अच्छा है, ठीक है, बिकॉज इसको भी क्या मिला है, Nobel peace prize in the chemistry, और इसी ईयर के लिए मिला है, किसके लिए, 2023 के लिए। और क्वांटम डॉट, जब हमने ras का एग्जाम भी सोल्व किया था तो उसमें भी मैंने क्वांटम डॉट के बारे में बात की थी। ठीक है, अगर आपको ras का एग्जाम दोबारा देखना है science and टेक का पोर्शन, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वीडियो दोबारा देख सकते हो। ठीक है, तो किसकी बात है, क्वांटम डॉट्स क्या है, they are nothing just like the artificial atoms. क्या है ये, आर्टिफिशियल एटम्स है। ठीक है, और हम क्या कर रहे हैं, एटम्स बना रहे हैं सेमीकंडक्टर नैनो पार्टिकल्स से। अब सेमीकंडक्टर पीएनपीएन जंक्शन पढ़ा आप लोगों ने, पीएनपीएन, ठीक है, एनपीएन, तो ये क्या है, बेसिकली सेमीकंडक्टर्स है, जहां पे हम क्या यूज कर रहे हैं, इन सेमीकंडक्टर्स में बेसिकली हम सिलिका यूज कर रहे हैं। बट अगर हमें ये नैनो पार्टिकल्स के बनाने हैं तो हम स्पेशल क्या यूज कर रहे हैं, cadmium silicium, cadmium sulphide and indium arsenide का यूज कर रहे हैं, और इनका यूज करके हम क्या बना रहे हैं, नैनो सेमी पार्टिकल्स कंडक्टर्स बना रहे हैं। ठीक है, अब ये क्या है, ये क्या है, देखो सबसे पहले जो थे, अ, क्वांटम डॉट की जो डिस्कवरी हुई थी वो उनको थ्योराइज किया था नाइनटीन सेवेंटीज में। ठीक है, कि ऐसा ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट हो सकता है, इसके बारे में थ्योरेटिकली बात हुई थी नाइनटीन सेवेंटीज में, बट जब इसका सिंथेसिस, इसको बनाया कब गया था, नाइनटीन एटीज में। ठीक है, नाइनटीन एटीज में, 1980 के दशक में क्या कर लिया था हमने, नैनो डॉट्स के बना लिया था। ठीक है, अब नैनो डॉट्स के काम क्या क्या है, देखो हर एक पार्टिकल, देखो अभी हम क्या कर रहे हैं, हमने जो नॉर्मल देखा, हम ये देखते हैं कि जो पार्टिकल्स क्या है, क्या है नॉर्मल कंडीशन में है, जैसे हमारे गोल्ड हो गए या नॉर्मल और पार्टिकल्स हो गए या और चीजें हैं, वो क्या है नॉर्मल कंडीशन में क्या करती है, वो डिफरेंट तरीके से एक्ट करती है। बट हम जब उनको नैनो, नैनो किस पे ले जाते हैं, नैनो पार्टिकल्स के रूप में ले जाते हैं, यानी उनका साइज हम क्या करते हैं, ten raised to power minus nine. अगर हम उस साइज पे ले जाते हैं तो उनके क्या होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज में, उनकी क्वालिटीज में क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो हम नैनो पार्टिकल्स हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, because पहले क्या है, जो नॉर्मल कोई भी एटम मॉलिक्यूल जो ऐसे एक्ट कर रहा है, कहां पे सिंपल कर रहा है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है, किसके, नैनो लेवल पे, ठीक है। तो हमने क्या बनाया, सेमीकंडक्टर्स जो बनाए उनमें क्या रखा, कैडमियम, सिलिकॉन और ये सब लिखा, और इनको हम क्वांटम डॉट्स को हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल एटम्स भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज है, इस साल इसने नोबेल प्राइज, आ, मिला है केमिस्ट्री का, तो हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। फर्स्ट प्रॉपर्टी है डिस्प्ले के बारे में, ठीक है। जब हम, अब हमने क्या सुना है, ओएलईडी सुनिए। बेसिकली ओएलईडीज क्या है, ये बेसिकली ओएलईडी जो एलईडीज में है ना, उनके हम ऑर्गेनिक रूप लिया है। इनमें हम क्या यूज कर रहे हैं, हम क्वांटम डॉट्स यूज कर रहे हैं, ठीक है। और क्वांटम डॉट्स जब हम यूज कर रहे हैं तो क्या है, जो कलर है, जो वाइब्रेंट है कलर का, वो क्या है, बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, ठीक है। सेकंड फोटोवोल्टिक, जब हमें फोटोवोल्टिक्स में क्या है, हम सेमीकंडक्टर की यूज, सेमीकंडक्टर यूज करते हैं, जहां पे क्या बनता है, पीएन बना होता है, पीएन यूज कर रहे हैं हम, ठीक है, डिवाइस का। तो उसमें क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव, और क्या होता है, बीच में गैप होता है, जहां से क्या होता है, आप फोटोन्स होते हैं। पर जब हम क्वांटम डॉट्स अगर फोटोवोल्टिक में यूज करेंगे तो वो क्या होंगे, मोर एफिशिएंट होंगे। बायोमेडिकल, अगर हमें क्या करना है, इंटरनल हमने कुछ भेजना है डिवाइसेस, यानी टारगेटेड, एक कॉन्सेप्ट होता है टारगेटेड ड्रग डिलीवरी, तो उसके लिए क्या है, ये बेस्ट है, ठीक है। क्यों, कौन, quantum dots. And third is quantum computer, qubit बनाने के लिए, क्यूबिट बनाने के लिए quantum dots are very good. Now move to the, ठीक है, ये हमारा थोड़ा डिफेंस का पार्ट है। इसमें हमने क्या किया है, वेस्ट रोड्स की बात कर रहे हैं हम, ये क्या है, very short range air defence missile system. ये किसका है, this is given by basically DRDO, ठीक है। इसको यूज कौन कर रहा है, यूज कर रही है इंडियन आर्मी, ठीक है। और ये क्या है, ये है मैन पैड्स, यानी man portable air defence system. क्या कर सकता है, एक आदमी अकेला इंसान इसको कैरी करके क्या कर सकता है, इसको फायर कर सकता है, मैन पैड्स का पार्ट, ठीक है। तो अभी क्या है, डीआरडीओ के जो रिसर्च सेंटर है आरसीआई, वहां पे इसको बनाया गया है। और अगर हम इसकी बात करें तो इसमें क्या है, ग्राउंड फोर्सेस को कर सकता है और एरियल थ्रेट्स को, यानी आपके ऊपर जो थोड़े नियर जो शॉर्ट टारगेट्स है, शॉर्ट डिस्टेंस टारगेट है, जो लो फ्लाइंग एरोक्राफ्ट्स है, जो क्या है, जो रडार की रेंज में नहीं आएंगे, उनको क्या है, ये मार के गिरा सकता है, ठीक है। ये देख लो यहाँ पे गाइस, ये क्या है, ये मैन पैड्स का एग्जांपल है, ऐसे आपने मूवीज में देखा होगा ऐसा, ठीक है। यहाँ क्या है, यहाँ पे थर्मल बैटरी लगी है और थर्मल बैटरीज की हेल्प से क्या है, आप अपना टारगेट सेट करते हो। यहाँ पे आपको साइट देख के मिलता है नजारा, ठीक है, यहाँ से देख के। और यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली आपका लॉन्चर वगैरह होता है या रॉकेट होता है आपका, ठीक है।
देखो अभी एक नई डिस्कवरी है, नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर के बारे में बात कर रहे हैं, नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर। देखो हमने अब तक जो पढ़ा बेसिकली हमने एक चीज पढ़ी है, उसमें क्या होता है कि आपका फैटी लिवर होता है वो बेसिकली किसकी वजह से होता है, हैवी यूज ऑफ अल्कोहल की। जो लोग बहुत ज्यादा हद से ज्यादा शराब पीते हैं तो उनको क्या हो जाता है, उनको अल्कोहलिक फैटी लिवर की बीमारी हो जाती है। बट अभी क्या है, अभी हमने नई डिस्कवरीज में एक चीज और देखने को मिली है कि जो लिवर है वो उसमें फैटी इसलिए भी हो सकता है कि आप क्या हो, अल्कोहल अगर कंज्यूम नहीं भी कर रहे हो तब भी क्या है, नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर की डिजीजेस हो सकती हैं। देखो पहला क्या, अगर हम इसकी बात करें, ये हेल्थी लिवर है, ठीक है, तो फर्स्ट उसमें क्या हो जाएगा, फर्स्ट कंडीशन में हमारे पास क्या होगा, अगर हम बात करें कि क्या होता है कि फैट में क्या हो, जब लीवर में क्या होने लग जाए बेटा, फैट बनना स्टार्ट हो जाए, ठीक है, जब यहां से फर्स्ट कंडीशन में फैट बनेगा तो उसकी दो कंडीशन हो सकती है। पहली कंडीशन क्या है, नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर, ठीक है, जिसको हम एनएलएफडी बोलते हैं, और सेकंड क्या है, नॉन अल्कोहलिक स्टेटियो हेपेटाइटिस, जिसको हम क्या बोलते हैं, नास, ठीक है। अब क्या है, लिवर फाइब्रोसिस हो जाने लग जाएगा, यानी क्या है, लिवर फाइब्रोसिस एक कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है कि लिवर में एक्स्ट्रा फाइबर्स बनने लग जाते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्गन्स ऐड होने लग जाते हैं as a form of fibres. और लास्ट क्या है, लिवर सिरोसिस, ये क्या है, ये इरिवर्सिबल कंडीशन है, यहाँ पे आके क्या है, बस खत्म हो गया। देखो यहाँ पे सही समझ में आएगा आपको, नॉर्मल लिवर, सेकंड क्या होगा, रिवर्सिबल। अगर आपका फैटी लिवर की बीमारी आपको हो गई है तो आप क्या करोगे, आप इसको वापस बदल सकते हो, नॉर्मल आपका लिवर दोबारा से खत्म हो जाए, मतलब ठीक हो जाएगा, ठीक है, ये जो लिवर फैटी लिवर की प्रॉब्लम है ये रिवर हो जाएगी। पर क्या है, अगर आपको क्या स्टेटियो नैस टाइप की कंडीशन आ गई, अगर आप इस कंडीशन में पहुंच गए हो, यानी अगर आपका नैस हो गया, देखो बेट वो सुना है आपने, हिंदी में एक वर्ड है नास, यहाँ पे वो यहाँ पे हम इसको नैस बोलेंगे, समझो अगर नास हो गया तो खत्म हुआ, ठीक है। अगर आपको कंडीशन कौन सी आ गई, नास वाली, तो क्या हो जाएगा, आप खत्म, आपका लीवर काम नहीं करेगा। और किसके अलावा क्या क्या हो जाएगा, इसके अलावा आपका लीवर में, अ, स्कैरिंग हो जाएगी, ठीक है, कट लगने स्टार्ट हो जाएंगे, आपको हद से ज्यादा एक्सट्रीम पेन होगा, और क्या है, कैंसर के चांसेस जो है वो बहुत ज्यादा हद से ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो अब तक जो हम क्या पढ़ते आ रहे थे कि लीवर में जो फैट जो हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, सिर्फ अल्कोहल की वजह से हो रहा है। ऐसा भी नहीं है, जब आपके लीवर में फैट की अमाउंट बढ़ने लग जाए, ठीक है, उसके बेसिक रीजन क्या हो सकते हैं, बेसिक रीजन क्या है, आपका मोटापा हो सकता है, ठीक है, तो आपको क्या है, नॉन फैटी लीवर्स की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। अगर हम डिफरेंट की बात करें, नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर, ठीक है, और नॉन अल्कोहलिक, आ, स्टेटियो हेपेटाइटिस की बात अगर हम करें नास की, तो किसमें क्या है कि आपका लीवर में क्या होगा, इन्फ्लेशन होगा और आपका लीवर आपको थोड़ा बहुत पेन होगा, पर इतना ज्यादा क्या है, इतना ज्यादा कोई इन्फ्लेशन नहीं होगा और बस स्मॉल अमाउंट में क्या है, आपके लीवर में फैट है। बट अगर इसकी हम कंडीशन में बात करें कि क्या है, आपको सूजन भी है लीवर में और साथ के साथ क्या है, लीवर का डैमेज होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। और ये कंडीशन क्या है, ये कंडीशन ऐसी है कि आप नास क्या क्या है, रिवर्सिबल है, आप ठीक हो जाओगे। बट इसमें क्या है, फाइब्रोसिस कंडीशन हो जाएगी और स्कारिंग ऑफ द लीवर हो जाएंगे, लीवर में कट लगने स्टार्ट हो जाएंगे और क्या है, लास्ट में लीवर परमानेंट डैमेज हो जाएगा। There is a condition that is known as सिरोसिस, ठीक है। जब ये कंडीशन आ गई तो मतलब क्या है, आपका लीवर डैमेज हो गया। और सिरोसिस क्या है, this is the basic reason for the liver cancer, ठीक है। अब इसका इलाज क्या है, ठीक है। सबसे पहले तो ये बीमारी किसमें हो सकती है, ठीक है, नॉन जो हमारी ये है non, uh, alcoholic fatty liver disease जो है हमारी, ये किसको हो सकती है, ये किसी को भी हो सकती है, वेदर आप बच्चे हो, बूढ़े हो, जवान हो, किसी को हो सकती है। और क्यों होती है, बिकॉज ऑफ द ओबेसिटी, यानी आप मोटे ज्यादा हो, या क्या है आपको इससे मोटापे से रिलेटेड कोई और बीमारियां हैं, जिसमें सेकंड क्या है, है, आ, क्या है, आ, ठीक है, फर्स्ट तो है आपको, सॉरी, फर्स्ट तो है आपको ओबेसिटी यानी मोटापे की बीमारी, और सेकंड क्या है, डायबिटीज टाइप टू। अगर डायबिटीज टाइप टू भी है तो आपको क्या हो सकता है, ये हो सकता है। अगर आपको इसके रिकमेंडेशन बोलोगे कि ठीक कैसे होना, तो ठीक होने के लिए डॉक्टर का कोई इलाज नहीं है। इलाज में आपको डॉक्टर सजेस्ट करेगा कि आप क्या करो, अपना मोटापा घटाओ और चीजें उसी हिसाब से न्यूट्रिशन खाना करो। बट अगर आपको एनएफएल है तो ये क्या है, आप ठीक हो जाओगे, बट आपको नैश है तो आपकी रिकवरी इंपॉसिबल है, ठीक है। सेकंड, uh, नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, that is part of nano PTA, ठीक है। ये क्या है, ये बेसिकली क्या है, ये है आर्टिफिशियल एंजाइम्स बोल सकते हैं, मिमेटिक्स बोल सकते हैं, आर्टिफिशियल एंजाइम्स। एंजाइम्स क्या होते हैं, एंजाइम्स वो होते हैं नेचुरली फॉर्म में, वो क्या करते हैं, आपकी प्रोसेस को क्या कर देते हैं, आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है, वेरी फास्ट कर देते हैं। तो नैनो पार्टिकल्स जो है, नैनो पीटीए, इसमें क्या है, इसमें बेसिकली ये हमारा इंस्टीट्यूट है, Indian Institute of Science, science जो है आईएससी, इसने और एमआरसी ने मिलकर इनको बनाया है। और ये क्या है, इनमें, अ, प्लेटिनम है, प्लेटिनम जो है, प्लेटिनम जो है उसके नैनो पार्टिकल्स है। अब इसका यूज क्या है, इसका बेसिकली यूज ये है कि आपका जो वेस्ट वाटर है, ये बेसिकली किस फॉर्म में होता है, this is the form of in the powder, powder की फॉर्म में। तो ये क्या करेगा, अगर आपका जो, अगर आपने वेस्ट वाटर में नैनो पीटी अगर आपने मिला दिया है तो वो क्या होगा, वो सारे के सारे जितने के जितने हार्मफुल एफिलिएंट्स है, चाहे वो इंडस्ट्री लेवल पे हो या नॉन इंडस्ट्री लेवल पे हो, उनको सबको क्या कर देगा, डिसॉल्व कर देगा, और उसको वाटर को क्या कर देगा, प्योरीफाई कर देगा, क्लीन वाटर। पर इसके लिए सबसे बड़ी कंडीशन क्या है, हमें सनलाइट की जरूरत होती है। और जब ये प्रोसेस स्टार्ट होती है तो आपको पता लग कैसे लगेगा कि प्रोसेस स्टार्ट हो गई है, बेसिकली प्रोसेस का हमें पता लगता है, प्रोसेस में लाइट रिलीज होने लग जाती है, ठीक है। इसमें ऐसे लगता है कि लाइट रिलीज हो रही है इससे प्रोसेस से। तो बेसिकली हम किसका यूज करते हैं, फिनाइल वगैरह जितने भी यूज है हम उनको क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। और मोस्टली इंडस्ट्रियल जो वेस्टेज है, इंडस्ट्री का जो वेस्ट आता है, डाई हो गया, फिनाइल, ऐसी चीजें हैं, उनको हम क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं नैनो पीटीए से। अब ये देखो, अभी हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ी, देखो एंजाइम्स जो होते हैं हमारी बॉडी में, अगर हम एंजाइम्स को स्टोर करें, एंजाइम्स को स्टोर करते हैं तो एंजाइम्स को हमारे बेसिकली एंजाइम्स को स्टोर करने के लिए हमें माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से लेकर माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चाहिए। और ये टेम्परेचर अगर हम मेंटेन करेंगे देन जो नेचुरल एंजाइम्स है they can only survive up to two और थ्री डेज, ठीक है, ओके। बट ये क्या है, ये, ये जो नैनो पीटीए हैं ये क्या है, ये आर्टिफिशियल एंजाइम्स है, और इनको हम क्या बोल रहे हैं, इनको हम बोल रहे हैं मिमेटिक्स, ठीक है। और ये क्या कर रहे हैं, टॉक्सिक केमिकल्स को रिमूव कर रहे हैं। और इनकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये नॉर्मल डेज में, नॉर्मल कंडीशन में 75 डेज तक ये सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। और इनका और यूज अगर हम बात करेंगे तो we can use in them in the health sector, ठीक है। चलो आगे ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये एक सैटेलाइट है बेटा जो भी लॉन्च हुई रिसेंटली, ठीक है। देखो अभी आपका क्या है, फाइव जी का फोन चल रहा है, फाइव जी का फोन के लिए आपको क्या है, टावर की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। टावर से, टावर से क्या आएगी, रेंज आएगी। बट अभी इन्होंने क्या किया, ये कंपनी है एएसटी स्पेस मोबाइल, ठीक है। एएसटी स्पेस मोबाइल ने ब्लू वॉकर नाम की सैटेलाइट यूज की है। सैटेलाइट का यूज करके इन्होंने ये प्रूव कर दिया कि अगर आपको अपने फोन में फाइव जी चलाना है तो आपके टावर की जरूरत नहीं, आपका फोन डायरेक्टली कहां से कनेक्ट हो जाएगा, सैटेलाइट से कनेक्ट हो जाएगा। तो ये क्या है, ये एग्जाम्पल किसका है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन का। जहां पे हम क्या कर रहे थे, सैटेलाइट का यूज करके हम ब्रॉडबैंड यूज कर रहे थे, बट इन्होंने क्या किया, एएसटी स्पेस मोबाइल कंपनी ने क्या कर दिया, फाइव जी को डायरेक्ट प्रोवाइड कर दिया मोबाइल फोन्स में, के बीच में जो टावर्स की जो वो है नीड है उसको क्या कर दिया, रिमूव कर दिया, ठीक है। और इसके अलावा, आ, ये है एक थ्री जी जी और sorry three G P P third generation, project, partnership project जो ये है। देखो इसकी परमिशन सबको लेनी पड़ती है, ये एक इंटरनेशनल बॉडी है जिसको जो क्या करती है, टेलीकम्युनिकेशन के लिए काम करती है। तो जब हमारा नाविक जो है, जो हमारा नाविक है अभी किसमें आया है, नाविक हमारा बेसिकली किसमें आया है, आईफोन 15 प्रो में, ठीक है। और आगे क्या है, हम ये सोच रहे हैं कि 2024 25 जब तक आएगा तो हम क्या करेंगे, हर एक डिवाइसेस में नाविक लेके आएंगे। तो इसके लिए अप्रूवल हमने किससे लिया था, थ्री जी पी पी से लिया था, ठीक है। अगर आपने साइंस स्पेस टेक्नोलॉजी की मेरी क्लासेस पढ़ी हैं तो आपको वहां पे पता लगेगा कि क्या है, थ्री जी पी पी के बारे में मैंने बताया था। और हमने क्या लिया था, 2019 में इसको क्या कर दिया था, इन्होंने हमारे अप्रूव दे दिया था। बट ये प्रोजेक्ट इतना डिले इसलिए हो गया था because बीच में कोविड वगैरह आ गया था, ठीक है। तो अभी फ्यूचर में चल के क्या हो जाएगा, जैसे सभी मोबाइल फोन पे नाविक आ रहा है, सॉरी जीपीएस आ रहा है, बायडू आ रहा है, ग्लेनिलो गैलीलियो आ रहा है, वैसे हमारा क्या हो जाएगा, नाविक आने लग जाएगा। और इसकी परमिशन किसने दी, थ्री जी पी, ठीक है। Now move to the next topic. ये देखो, ये हमारा क्या है, ये हमारा इंडिया है, ये ऐसे दिखाई देगा, देखो ये हमारा इंडिया है, ये हमारा क्या है, बेसिकली इंडिया, ठीक है। और ये क्या है, सैटेलाइट, ब्लू वॉकर 3 सैटेलाइट। और ये क्या है, प्रोवाइड करिए डायरेक्ट कम्युनिकेशन। इन्होंने सक्सेसफुली ये चीज इंस्टेब्लिश कर दी है, ठीक है, कि अब क्या है, फाइव जी के लिए टावर की जरूरत नहीं, आप सैटेलाइट से डायरेक्ट क्या कर सकते हो, कनेक्ट करके फाइव जी यूज कर सकते हो।
अब मिसाइल की बात कर लेते हैं अभी। बुरेवेस्तनिक मिसाइल, ऐसे इसके नाम से डिसाइडेड हो रहा है, किसकी है? रशिया की। और इसको क्या बोला गया है? इसका लिटरल मीनिंग है स्ट्रोम पेट्रोल। देखो देखो बेटा, जो मिसाइल है, देखो ये क्या होता है, ये इसका हेड होता है, जिसको क्या बोलते हैं? वॉर हेड। और जितना भी जो मटेरियल होता है, जो ब्लास्ट होता है, वो मिसाइल के इस पोर्शन में रखा होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? वॉर हेड, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली मोटर या क्या होता है, इंजन होता है, किसका? मिसाइल का या रॉकेट का। तो देखो ये क्या है, जो अगर यहाँ पे क्या हो न्यूक्लियर, ठीक है, रखा हो, तो इसको हम क्या बोलेंगे? न्यूक्लियर वॉरहेड। अगर ये क्या हो, न्यूक्लियर एनर्जी से चल रही हो, न्यूक्लियर एनर्जी से, यानी न्यूक्लियर में क्या है, एक छोटा सा स्मॉल रिएक्टर लगा है, किसमें? इसमें। और ये क्या है, इसी से न्यूक्लियर रिएक्टर से एनर्जी लेके इसको उड़ने के लिए पावर या एनर्जी दे रही है। तो ये क्या है, इसमें ये क्या है, न्यूक्लियर वॉरहेड भी है और न्यूक्लियर पावर्ड भी है, ठीक है। कुछ मिसाइल क्या होती है, क्या होती है, वो सॉलिड पावर, सॉलिड पावर होती है या लिक्विड पावर की होती है, कि जो इंजन में जो एनर्जी डाला है, जो फ्यूल डाला है, वो क्या है, सॉलिड या लिक्विड टाइप का। बट यहाँ पे क्या है, जो फ्यूल है वो क्या है, वो भी न्यूक्लियर टाइप का है, और जो है वॉरहेड में जो सब्सटेंस रखा, जो एक्सप्लोसिव रखे, वो भी किस टाइप के, न्यूक्लियर टाइप, ठीक है। और नाटो ने इसको स्पेशल नाम दिया है, जिसको बोला है S S C X nine Skyfall. और ये इसका सबसे बड़ी बात पता है क्या है, देखो इसका मैकेनिज्म ऐसे है, ये जब उड़ेगी तो इसको रिएक्टर के लिए जो क्या चाहिएगा, एनर्जी, और जो क्या चाहिएगा, जो कंप्रेशर में चाहिएगा, वहाँ से हम क्या लेगा, ये यहाँ से एयर लेगी और इसके फ्लो से यहाँ से एयर निकल जाएगी। तो क्या है, इसमें जो इंजन लगा हुआ टर्बोजेट टाइप का है, बट स्मॉल क्या है, न्यूक्लियर भी पावर भी एनर्जी के लिए हमें दिया गया, ठीक है। और इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ये रडार की नजर में बहुत कम आती है, बिकॉज ये क्या है, इसका एल्टीट्यूड फ्लाइट बहुत कम है, 25 से लेके 110 किलोमीटर तक। और इसमें न्यूक्लियर एनर्जी यानी न्यूक्लियर फ्यूल होने की वजह से ये क्या है, अनलिमिटेड टाइम के लिए फ्लाई कर सकती है, ठीक है। समझ गए कि न्यूक्लियर वॉरहेड है और साथ की क्या है, न्यूक्लियर पावर्ड है, ठीक है, फ्यूल भी न्यूक्लियर है। अब ये व्लादिमीर पुतिन ने सबसे पहले इसका जो प्रोजेक्ट यूज किया था वो इसको 2018 में बताया था, ठीक है। 2018 जब ईयर आया था तो व्लादिमीर पुतिन जो थे उन्होंने तीन तरह की मिसाइल्स बोला, सॉरी छह टाइप की मिसाइल्स दी थी, जो यहाँ पे नाम दिया हुआ है, ठीक है, आप इनके बारे में देख लीजिएगा। जो इनके क्या है, स्पेशल 6 टाइप ऑफ मिसाइल्स जो इनकी है, ठीक है। और हम शायद ये लास्ट टॉपिक है हमारा, ठीक है, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। ये क्या है, ये बेसिकली एक प्रोसेस के बारे में बोल रहा है जिसको क्या है, फिशर और ट्रोप्स प्रोसेस बोला गया। देखो इसमें क्या है, पहले तो ये जान लो, ये जो कोई है ये दो लोगों के नाम है, ठीक है। पहला नाम जो है साइंटिस्ट का वो है फ्रैंक फिशर, और सेकंड जो वो है हांस ट्रोप्स। इन्होंने क्या किया, कुछ नहीं, इन्होंने कोल का यूज करके, यानी क्या किया, इन्होंने सिन गैस का यूज करके, देखो सिन गैस पता है, सिंथेटिक गैस, सिन गैस, उनमें क्या कंपोनेंट होता है, हाइड्रोजन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड। अगर ये दोनों कंपोनेंट है तो क्या बोले जाएगा, सिन गैस और सिंथेटिक गैस, ठीक है। अगर हम क्या करें, अगर हम क्या ले रहे हैं, नेचुरल गैस ले ले, कोल ले ले एंड बायोमास, इनका यूज करके by using the method of gasification क्या कर ले, इनसे एनर्जी हम क्या करें, गैस के फॉर्म में ले ले, गैस बना ले। कौन सी गैस बना ले, सिन गैस। और उस सिन गैस को क्या करें, फिशर ट्रोप्स रिएक्टर में रख दें और उससे क्या बन जाएगा, पेट्रोल बन जाएगा, लिक्विड फॉर्म पेट्रोल बन सकता है। और क्या बन सकता है, डीजल। और क्या बन सकता है, केरोसिन और एटीएफ, एविएशन टर्बाइन फ्यूल, और प्रोपेन ब्यूटेन गैसेस जो हैं जो हमें पेट्रोलियम से रिलीज होती हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, ये जो एफटी प्रोसेस है ये क्या है, ये बेसिकली क्या कर रही है, आपकी सिन गैस को किसमें कन्वर्ट करके, पेट्रोलियम में कन्वर्ट कर, ठीक है। कोई घबराने की बात नहीं, सिंपल सी चीज है, इतना ध्यान रखो क्या कर रहा है जो फिर एफटी प्रोसेस है वो क्या कर रही है, आपके गैस को, यानी कौन सी गैस को, सिन गैस को पेट्रोल में कन्वर्ट कर, ठीक है। सो गाइज ये था हमारा इस वीक का पूरा का पूरा, ठीक है, एक तारीख से लेके आठ अक्टूबर को। आई होप आप सब लोगों को पसंद आया होगा और हम इस प्रोसेस जो साइंस टेक का जो प्रोसेस चल रहा है current affairs का, इसको हम आगे बढ़ाते रहेंगे। और नेक्स्ट वीक आपको मैं फिर से मिलता हूं। Thank you so much and keep watching videos जो कहां पे अवेलेबल है, Prince Civil Services अकेडमी, ठीक है। Thank you guys.